नमस्कार किसान साथ योटीब चनल में आपका बहुत बहुत स्वाकत है तो किसान साथ यो इस वीडियो में आपको पता हूँगा कि जो चनी की वीजुपचार है वो आप कैसे कर सकते हैं और वीजुपचार क्यों करना चाहिए और कौन सा प्रोसेस होता है जो बिल्कुल सही ह होता है लिए विजूपचार करने से आपको क्या क्या फायदा होता है तो इस वीडियो को पूरा देखना और ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए कि बीजूपचार कैसे करना चाहिए तो चलिए शुरू करते हैं तो किसांसाथ चने की बुवाई करने से पहले बीजूपचार क्यों ज़रूरी है इसलिये ज़रूरी है क्योंकि कुछ रोग ऐसे होता है जो चने में लग जाते हैं जिसके करांद चने की पास्ट सूपने लगती है और चना एक वाटर सेंसिटीव क्रोप है तो इसमें अगर रोग बाद में आएगा तो आपको दवाई चिड़क नहीं पड़ेगी और उसके बाद पानी पिलाना पड़ेगा तब यह दवाई काम करेगी तो ऐसी नोबत ही नहाएं इसके लिए पहले से बीज उपचार अगर आप कर लेते हैं तो आपको कहीं समझियां से छुटक अगल अगो होता है चेंशने में और इससे पोद्बे लगते हैं तो किसलन साथ देम बाता कह दियुकक होते तो आप जानते कि कौन कौन से जो होता है उसके हम दीजूपचार कर सकते हैं तो एक तो कौम्इनेशन होता है कारबोक्सीन और ठीरिम यह बहुत ही से बहुत ही बढ़िया टेकनीकल होते हैं दो टेकनिकल हैं इसमें एक तो कार्वोक्सिन होता है और एक थिरम होता है यह दो फंगी साइड मिला के एक कॉंबिनेशन बनाया गया है यह बाजार में अगर में ब्रांड की बात करो तो वीटावेक्स पावर के नाम से मिल जाता है तो इनसे भी जुपचार कर सकते हैं इन वार मिलिक्विट फोर्में होता है कारवोक्सिन ओर स्ञार के लिक्विट फ़ॉर्म में होता है एक और होता है जिसके बहुत free इसलोरा दवाई होती है उसमें शाप किरांड रचंप जो बान जाएं उसमें होता है इसके लएग बाइन को बंद बनाती नृ あ भीजुपचार कर सकते हैं तो जो यह मैंने केमिकल बतायन के लाव और भी आते लेकिन यह वहती कौद्य बाजार में आपको मिल जाए का जेलोर भी आपको बाजार में देदेगा तो उमीद है कि आपको यह मैंने दवा के नाम बताइं यह तो आपको समझ में आ गए होगी उसके तो प्रफुनासक जो भीमारी होते हैं उसे हम बाच सकते हैं लेकिन कुछ कहतों में कहीं किसां सिखाइट करते हैं कि दिमक की समझियां उनको होती हैं तो उसको कर लिए आपको जो दीमत कि समख्षय उससे निजात आपको मिल जाएगी अब एक चीज और होती है वह होती तो इन दोनों से भी आप बीजुप्चार कर सकते हैं तो इनका फंगी साइड इंसेक्टिसाइड और जो राय जो बीयम है इनको किस करम में आपको भी जो बी ले रहे हैं उसको अंत में आपको उससे बीजुप्चार करना है अगर आप कल्चर से बीजुप्चार कर रहे हैं तो थोड़ी देर बीज को सुकाने के बाद अच्छे से जब बीज सूक जाए तो आपको तुरहंत बुवाई करने होते हैं क्योंकि जो बेक्टिरिया होते हो जीवित होते हैं अगर आप ज़्यादा देर रुकोगे तो आपक बीज की मातरा आपको लेनी हैं और अगर इंसेक्टिसआइट की बात करो तो भी आपको इतनी मातरा लेनी है तीन enclosed मेया प्र настे किलोगराम बीज पर आपको उसका इस्तमाल करना है कल्चर की में बात करूं तो आप पांच गराम प्रतिक किलोगराम बीज को ले सकते हैं कल्चर का अगर आप इस्तमाल कर रहे हैं तो कल्चर पांच गराम प्रतिक किलोगराम लेने के बाद आप सो गराम गुड़ और आदा गोल को अच्छे से बराबर पूरे बीच पे डाल दीजे और उसके बाद च्छाय में सुका दीजे अच्छे से सुकाने के बाद आप बुआई कर सकते हैं अगर आपको पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक से जरूर कीजिए अगली वीडियो में हम जानेगे कि जो चने की पसल होती इसमें खरपतवार का नेंतरण कैसे करना हैं तो तब तक के लिए जय जवान जय किसान दन्यवाद